प्राह टाइम्स की नूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें महराश के ठाने शहर में इन दिनों तेंदुए के आतंग का खौफ फैला हुआ है ये तेंदुआ रिहाशी इलाकों में कई जगहां दिखाई दिया, जिसकी CCTV फुटेज भी सामने आई है शिकायत मिलने के बाद वन विभाग के अदिकारियों ने इस तेंदुआ को पकड़ने के लिए जाल बिछा दिया है जानकारी के मुताबिक करीब 10 जगहां पर जाल बिछाया गया है साथ ही लाइब कैमरिक के जरिये भी इस तेंदुआ को जल से जल पकड़ने की कोशिस की जा रही है आपको बता दे कि ठाने शहर से ही लगा हुआ नेशनल पार्क का इलाका है जहां से 63 तेंदुए शहरी आबादी में दाखिल हो जाते ये तेंदुआ 15 डिसेंबर को पोखरन नंबर 2 एरिया में पाया गया था और जितने भी लोगों ने वीडियो जा एरिया के जितने भी लोगों ने इस लेपड के बारे में जिकर किया है वो सीची टीवी के मारफत देखा गया है तो एक अडवांस टेकनोलोजी होने के वज़े से ये लेपड की स्पोर्टिंग हुई है तो प्रॉबबली ये लेपड काफी दिनों से यहां ये एरिया में घूमता होगा अभी जितना हम लोग ने इंफोर्मेशन और हमारी एंजियो ने जितना इंफोर्मेशन अभी निकाला है उसमें यही पता चल रहा है कि ये लेपड वापस संजे गांधी राष्टे उद्यम में जाने की कोशिश कर रहा है और जाते समय अगर कोई रॉंग इंसिदेंट ना घड़े इसलिए हम में फॉरेस्ट डिपार्ट्मेंट और फॉरेस्ट डिपार्ट्मेंट के जिकने भी टॉप ऑफिसर्स है वो ये प्रोजेक्ट में अभी लगे होगे होगा बेत्र गुटे यहां पे लेपर्टों सकता है यहां चुका है वह पर हम लोग इसकी सट कर देख मुटक की और यह बबड किसी के ओपर भी अभी तक अटक हुआ नहीं और यह बहुत शाय है तो इन फैक्ट जिन लोगों ने CCTV कामेरास या CCTV के पुटेज देखी होगी तो उसमें यह लेपड जबी क्रॉस करता है तभी उसके बाजू में एक आदमी सोया है जिसको उसने कुछ भी नहीं किया और जब दूसरा आदमी दर्मयान इस लेपड को देखता है तभी यह जो सोय आदमी है वो जाक जाता है और फिर तभी वो समझ जाता है कि लेपड है तो ओवराल इसमें यह समझ में आता है कि लेपड इंसान को जितना टालना चाता है उतना टालने की कोशिश कर रहा है तो ओनली थिंग इस कि अभी यह लेपड CCTV में दिखाई दे रहा है इसलिए इसक इतना चर्चा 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 जरे